हेलो फ्रेंड्स, मैं स्वाति जेटली आज अपनी नई रेसिपी लेकर आई हूँ। सर्दियाँ ख़त्म हो गई, पर अक्सर घरों में मक्के का आटा बचा रह जाता है और कोई इसकी रोटी खाने को तैयार नहीं होता। क्यों ना हम मक्के के आटे की मठरी बनाएँ जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। हमने दो कप मक्के का आटा लिया है। इसमें हम वन टेबलस्पून अजवाइन डालेंगे, वन टेबलस्पून जीरा, वन टेबलस्पून कस्तूरी मेथी, टेबलस्पून सफ़ेद तिल, हाफ टेबलस्पून काली मिर्च पाउडर, हाफ टेबलस्पून नमक। हम इसमें रिफाइंड भी डाल सकते हैं मोयन के तौर पर, इसमें हम ऑलिव ऑयल भी डाल सकते हैं और देसी घी का भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें दो टेबलस्पून ऑलिव ऑयल का यूज़ कर रही हूँ मोयन के लिए। इन सभी को मैंने अच्छी तरह मिक्स कर लिया है। अब हम इसे हल्के गुनगुने पानी से गूंधेंगे। हमने डो तैयार कर लिया है। इसे हम रेस्ट के लिए 10 से 15 मिनट छोड़ देंगे। डो को रखे हुए मुझे 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसकी मठरी बनाएंगे। इसमें से छोटे-छोटे बॉल्स लेंगे और इसे बेलना नहीं है, इस मठरी को हमने हाथ से ही बनानी है दबाकर। इस तरह हम हथेलियों से इसे दबाएंगे। ये इनको ज़्यादा पतली भी नहीं करना है और ज़्यादा मोटी भी नहीं रखना है, मीडियम। हमने दोनों हथेलियों से दबा दबा कर मठरी बना ली है। अब हम इसे तलेंगे। कढ़ाई में ऑलिव ऑयल डाल दिया है, ये हल्का गर्म हो चुका है। अब हम मठरी डालेंगे और इसे मीडियम आंच पर ही हम सुनहरा करेंगे। हमारी मठरियाँ गोल्डन ब्राउन हो चुकी हैं। अब हम इसे निकालेंगे। हमारी मक्के की क्रिस्पी मठरियाँ बनकर तैयार हैं। इसे आप भी बनाएं। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।